हेलो दोस्तों आचल टेरिस गार्डन में आपका स्वागत है आप सब कैसे हैं मैं आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे और आपकी गार्डनिंग भी बहुत अच्छे से चल रही होगी आज दिसंबर की 20 तारीक है फ्रेंड्स और संडे अपडेट का वीडियो आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ वीडियो में एंड तक बने रहे और वीडियो की शुरुआत करते हैं बहुत ही खुपसूरत पॉडर पफ प्लांट के साथ देखी कितना खुपसूरत फ्लावर खिला हुआ है इसमें और इधर सारे गुढ़ल के प्लांट को मैंने रखा हुआ है ठंड के मौसम में यहां पर सुबह साथ बज़े से लेके शाम चार बज़े तक धूप आती है और पर्मनेंट प्लांट को प्रापर सनलाइट जरूरी होता है फ्रेंट्स मिलना मिनेचर वराइटी का गुढ़ल और यहां पर आप देख रहे हैं एक और गुढ़ल का प्लांट देखे इस तरह के फ्लावर आते हैं इसमें ओर इसको मैंने कटिंग से लिक्रूप किया हुआ है और है जो प्लांट देख रहें हैं खुलां अवह प्लांट का समय है जो में कर्यान बेखिया है और यह में कि समय हूं भी है इसमें छोटा सथ तुगड़ा मैंने डाल दिया था इसमें और नीचे देखी कितना फैल गया है साथ में तुलसी जी भी बहुत सारे हुगे हैं और इधर भी गुढ़ल डबल चांदनी कनीर ये सारे पौधे इधर रखे हुए हैं ग्रो बैग में भी मैंने कटिंग लगा के रखे थे फ्रेंट्स जो मेच्चे और प्लांट बन चुके हैं अब इनको मैं किसी अपने फ्रेंड को दे दूँगी ये देख रहे हैं ये देशी गुढ़ल का प्लांट है तीन कटिंग इसमें रेडी हो चुके हैं अच्छा प्लांट और यहां पर हमारा देशी वरायटी वाला डबल जाफरी का प्लांट है ये देख रहे हैं कितना पूरा फूडों से भरा हुआ है और जो ट्रोपा में भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग चल रही है बारों महिने फ्लावरिंग करने वाला प्लांट होता है इसक कि इसको मैंने कटिंग से ही रेडी किया हुआ है इसका मदर प्लांट भी है मेरे पास यह देख रहे हैं फ्रेंट्स यही है हाइब्रेड कुडहल की कटिंग जिसको मैंने ग्रोग किया हुआ है और देखे मोंगरा में भी बहुत अच्छे से ग्रोथ चल रही है और यह भी क के फ्लावर आते हैं इसमें और जहां मैं इसकुल जाती हूं पढ़ाने के लिए वहीं से मैंने इसकी कटिंग लिया हुआ था और यहां पर हमारा बालसम इधर सारे गुड़हन के कलेक्शन और श्ट्रॉबेरी अभी पका नहीं है और यह देखिए एक और बालसम बालसम के सीड गीर गए थे तो अपने आप यह प्लांट उगाए हैं वैसे तो बालसम का सीजन बारिश में अच्छे से ब्लूमिंग चलती है और यह राइब्रिड गुड़हल है और यहां पर अलमंडा देख रहे हैं आप अलमंडा अभी बार जो ठंड का मौसम होता है उसमें उसकी ग्रोथ कम हो जाती है फ्रेंट्स उसके बार फिर फेप का महीना जब आता है तब फिर से शुरू होती है और यहां पर देखिए र आइब्रिड गुड़हल है यह भी और इसको भी मैंने कटिंग से ही रेड़ी किया है इसका मदर प्लांट मेरे नीचे ग्राउंड में लगा हुआ है देख रहे हैं इतना खूबसूराद मेरे जो गार्डन के आधे से ज़्यादा प्लांट मैंने कटिंग और सीट से ही रेड़ी किया है फ्रेंट्स मैं बहुत ज़्यादा प्लांट शॉपिंग नहीं करती हूँ और मेरी मजबूरी भी है क्योंकि मैं सिटी एरिया में नहीं रहती जहां नरसरी उपलब्ध होता ह जब चाहो तब आप नरसरी विजिट करके प्लांट्स शॉपिंग कर सकते हो लेकिन हमारे यहां ऐसा नहीं है कोई भी नरसरी नहीं है और बाहर से प्लांट वाला आता है महिने में एक या दो बार और कलेक्शन भी उतने अच्छे नहीं होते उनके पास जो हमें चाहिए होता है वो हमें नहीं मिल पाता तो जब भी मुझे सिटी जाना होता है मैं इकठे ही बहुत सारे प्लांट्स ले आती हूं और यहां पर देखिए देशी वरायटी वाला हमारा हिबिसकस वाइट कलर का देखिए कितना खुबसूरत फ्लावर्स आया हुआ है और यहीं पर एक और देशी वरायटी वाला है इसको भी मैंने कटिंग से ही लगाया है और वाइट वाले को मैंने खरीदा है और यह देखिए यह भी हमारा कटिंग से ही लगा प्लांट है गुढ़हल का डबल पैटल वाला रेड कलर के फ्लावर आते हैं इसमें गुच्छो वाले और इसकी एक कटिंग और रेडी हो चुकी है उसको भी मैंने सेपरेट कर दिया है और यह टायर प्लांटार इसमें जल्द ही मैं कुछ वेज़िटेबल्स ग्रो करूंगी फ्रेंट्स और हमारा केले का प्लांट समी का प्लांट पूजा के लिए और इधर मेरे सारे विंटर के प्लांट रखे हुए हैं इस एरिया में भी दोपहर बारा बज़े तक धूप आ जाती है फ्रेंट्स बारा एक बज़े तक और विंटर के प्लांट के लिए धूप जरूरी भी होता है कम से कम चार-पांच घंटे की सनलाइट मिलने ही चाहिए और देखें मेरी गोल्ड भी बहुत अच्छे से चल रहे हैं हाइब्रिड वराइटी और देखें फ्रेंट्स कितना खुबसूरत और इधर देख रहे हैं वो लड़ू गेंदा की वराइटी है और सारे इधर मेरे वरबीना के कलेक्शन और यह देखें कितना खुबसूरत कैलन कोई कैलन कोई रेड वाला बहुत ही अच्छे से ब्लूमिंग चल रहा है मेरे यहां और यह डेहलिया की कटिंग यह भी बहुत अच्छे से चल रही है और यहां पर मॉर्निंग ग्लोरी इसको मैं आपके साथ शेयर करते ही रहती हूं और डैन्थस है मेरा देखें फ्रेंट्स इ इनको भी मैंने च्छत पर ही रख दिया है पहले यह मेरे पोर्च में रखा हुआ था नीचे और इनको एक दो घंटे की सुगा की धूप मिल जाती है कुलियस बहुत अच्छे से चल रहे है ड्रेसीना सॉंग आफ इंडिया और सारे मेरे प्लांट है यहां पर देखें यह क कलर चेंज हो रहे हैं पुइंसिटिया के पत्तों के जेट प्लांट भी बहुत अच्छे से चल रहे हैं ठंड में और यहां पर हमारा स्वीट पोटोटेवाइन कोई भी प्लांट की जब केर हम अच्छे से करते हैं तभी वह प्लांट बहुत अच्छे से चलता है फ्रेंट कई ऐसे प्लांट भी होते हैं जो rough and tough होते हैं ज्यादा केर की जरुरत उनको नहीं होती है बस लगा दो पानी देते रहो उसमें भी मुखुश रहते हैं और कई प्लांट ऐसे होते हैं जिनको थोड़ी केर की जरुरत होती है और यहाँ पर जर्बेरा में दो बर्ट्स आपको दीख रहे होंगे और यह जर्बेरा का तो मैंने आप लोग के साथ शेयर किया ही हुआ है यह देख रहे हैं इनके जो फ्लावर होते हैं लगभग 10 से 15 दिन तक बने रहते हैं फ्रेंट्स प्लांट पर और केलन को यह देखने लायक इधर सारे सेवंती के प्लांट है गुल्दावदी के अब इस सारे स्वेंड हो जाएंगे फ्लावर उनको मैं कट कर दूँगी और फिर से नय बट्स तयार होंगे और यह देखिए इसी में मैंने कटिंग ग्रो किया हुआ था और देखिए मिट्टी में कटिंग लगाने का फायदा होता है फ्रेंट्स गुल्दावदी की कटिंग को मैं मैं मिट्टी में ही ग्रो किया हुआ था डव में और जितने प्लाउट को मुझे सेपर्ट करना था प्लावरिंग होने लगे हैं और यहां पर मेरे देशी वराइटी वाला इस एरिया में में सारे cuttings और reporting किये हुए plant होते हैं friends देख रहे हैं यह सारे cuttings वाले plant है और जिनको थोड़ी सी सेडी area चाहाईए होती है धूप नहीं मिलना होता है उनको मैं इधर रखती हूँ और देखे मैंने दो दिन पहले ही यह सारे plants को report किया हुआ था देख रहे हैं friends और देखे यह मेरा permanent plant यहां पर आपको दिख रहा होगा पारी जात पारी जात कभी एक cutting ready हो चुका है उसको भी मैं separate करूंगी और यही शेयर करना था आज thank you